हेलो जी ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। वीडियो के टाइटल से पता ही चल गया होना कि क्या करने वाले हैं आज, क्योंकि वीडियो बना रहे हैं हम passport रिन्यूअल के लिए। या फिर अगर आपका passport एक्सपायर हो रहा है तो भी Renew कर सकते हैं, या फिर आपको अगर चेंज कराना है, कोई इन्फॉर्मेशन चेंज करानी है, फॉर एग्जांपल आपकी शादी हो गई, आपको स्पाउस का नाम डलवाना है या आपका एड्रेस चेंज कराना है, वो करा वो भी करवा सकते हैं। तो आज ये सब दोनों चीज़ें कवर कर लेंगे, क्योंकि हमने जब अपना हमारा passport रिसेंटली करवाया था Renew, तो हमने अपना एड्रेस भी चेंज कराया था, स्पाउस नेम भी चेंज करवाया था मेरी वाइफ का, और साथ में हमने उसको एक्सपायर भी हो रहा था तो Renew भी करवाया था। ठीक है, तो इसके लिए कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, किसी एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है, सब काम अपने आप आराम से हो सकता है। ठीक है, उसके लिए बस आपको लैपटॉप चाहिए, इंटरनेट चाहिए और फॉर्म भरना है। उसके बाद आपको वो फॉर्म भर के लेके जाना है BLS सेंटर पे। ठीक है, तो फटाफट एक काम करते हैं, लैपटॉप पे चलते हैं और फॉर्म भरते हैं, फिर मैं दोबारा आता हूँ क्या है स्टेप्स, उसके बाद फॉर्म भरने के बाद क्या क्या करना है। तो let's get started.
सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर टाइप करना है BLS canada और जो पहली वेबसाइट आएगी जिसका नाम है B L S India hyphen Canada dot com, उस पर क्लिक करना है। फिर आपको अपना एरिया चूज़ करना है जिस एरिया में आपकी सिटी लाई करती है, जहाँ पे आप रहते हो। फॉर एग्जांपल टोरंटो, टोरंटो के अंदर काफ़ी सारे एरिया लाई करते हैं। हमारा जो है अल्बर्टा कैलगरी है, तो इसलिए हमने वैंकूवर वाला एरिया चूज़ करा क्योंकि वो उस उसके अंदर लाई करता है। फिर आपको सिलेक्ट करना है passport सर्विसेज और उसके अंदर न्यू बुकलेट और रिन्यूअल। इसके बाद आपको पांच टैब दिखाई देंगे, जिसमें पहला टैब है इन्फॉर्मेशन का, आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन सारी मिल जाएगी। सेकंड टैब है एप्लीकेशन फ़ी, तो आपको आपको पता चल जाएगा कितनी आपकी फ़ी लगेगी। नेक्स्ट है डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट्स और उसके बाद है प्रोसेसिंग टाइम, आपको पता चल जाएगा कितना प्रोसेसिंग टाइम है। तो उसके बाद में जाना है डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट और वहाँ पे एक बटन होगा क्लिक here, वहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद एक फॉर्म ओपन होगा, उस फॉर्म में आपको सारे डॉक्यूमेंट की लिस्ट मिल जाएगी जो जो आपको चाहिए अपने passport रिन्यूअल के लिए या अपडेट के लिए। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने पे आएगा ऑनलाइन application form, वहाँ पे आपको एक यूआरएल दिया होगा, उस यूआरएल पे जाना है। इसके बाद पासपोर्ट इंडिया की वेबसाइट खुल जाएगी और उसके बाद आपको सिलेक्ट करनी है अपनी कंट्री। हमारे केस में Canada है तो इसलिए हमने Canada चूज़ कर लिया। अगर आप पहली बार करवा रहे हो अपना passport renew तो पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, तो पहले हम रजिस्टर कर लेते हैं। सबसे पहले आपको चूज़ करनी है अपनी एम्बेसी, जो कि हमने पहले ही देख चुके हैं। हम इसमें आएगा Canada वैंकूवर, क्योंकि हमारा अल्बर्टा जो है वैंकूवर में लाई करता है। तो उसके बाद है गिवन नेम। अगर आपका आपके passport पे ओनली गिवन नेम है, सर नेम नहीं है, तो आपको पूरा का पूरा नाम अपना गिवन नेम में डालना है, सर नेम ब्लैंक छोड़ना है। मेरे केस में यही था, तो इसलिए मैंने अपना पूरा का पूरा नाम गिवन नेम में डाल दिया। उसके बाद आपको अपनी डालनी है डेट ऑफ बर्थ और फिर ईमेल आईडी, और उसके बाद आपको चूज़ कर लेना यस, ताकि अपनी लॉगिन आईडी और ईमेल आईडी सेम हो जाए। और फिर password confirm password and hint question choose करके आपको कर लेना है रजिस्टर। फिर आपको आपके ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन ईमेल आएगी जिससे आपको वेरीफाई करना है अपना अकाउंट।
वेरीफाई अकाउंट करने के बाद आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद आपको करना है यूज़र लॉगिन। लॉगिन के बाद आपको चूज़ करना है सबसे पहला option which is apply for ordinary passport और उसके बाद आपका ऑनलाइन फॉर्म ओपन हो जाएगा। फिर आपको चूज़ करना है री इशू ऑफ passport. अब यहाँ पे हैं दो चीज़ें, अगर आपका खाली वैलिडिटी एक्सपायर वाला सीन है तो आप खाली वैलिडिटी एक्सपायर वाला ऑप्शन चूज़ कर लेना। अगर आपको आपके passport में कोई चेंज करवाना है, for example spouse name add करवाना है या एड्रेस चेंज करवाना है, तो आप वो सिलेक्ट कर लेना। हमारे केस में हमारा passport भी एक्सपायर था और हमें passport अपडेट भी करवाना था, इसलिए हमने दोनों ऑप्शन चूज़ कर लिए, स्पाउस नेम एंड एड्रेस और साथ में वैलिडिटी वाला ऑप्शन भी। तो नेक्स्ट है आपका टाइप ऑफ एप्लीकेशन। इसमें आप चूज़ करना है नॉर्मल या तत्काल। तत्काल मत चूज़ करना क्योंकि कैलगरी जो BLS है वो तत्काल एप्लीकेशन नहीं लेता, इसलिए हमने चूज़ करा नॉर्मल। और उसके बाद टाइप ऑफ passport बुकलेट, उसमें आपको थर्टी सिक्स पेज चूज़ करना है और क्लिक करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट आपको फिल करना है अपना गिवन नेम, जैसा आपके passport में दिया हुआ है तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। फिर जेंडर और उसके बाद marital status, date of birth, जितनी भी सारी इन्फॉर्मेशन है आपको अपने passport के अकॉर्डिंग फिल कर लेनी है। पैन कार्ड ज़रूरी नहीं है, वोटर कार्ड ज़रूरी नहीं है और एम्प्लॉयमेंट टाइप, एजुकेशन, ये सारी आप फिल कर लेना। नेक्स्ट है आपका कि अगर आपके पेरेंट्स गवर्नमेंट सर्विस में हैं या नहीं, येस और नो। और फिर उसके बाद is applicable for non E C R category, तो उसके लिए आपको करना है येस। फिर आपको डालना है अपना वैलिड आधार कार्ड नंबर यहाँ पे और उसके बाद चूज़ करना है I agree और क्लिक करना है नेक्स्ट पे। फिर आपको फिल करना है अपना फादर्स नेम, अपना मदर्स नेम और उसके बाद आपको फिल करना है अपना स्पाउस नेम। अगर आप ऐड करवाना चाहते हो अपने passport पे स्पाउस नेम, अगर आप मैरिड नहीं हो तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हो। फिर आपको क्लिक करना है नेक्स्ट और उसके बाद आपको डालनी है अपनी एड्रेस डिटेल। तो सबसे पहले जो एड्रेस आपको डालना है वो डालना है अपने होम कंट्री का एड्रेस, फॉर एग्जांपल इंडिया का एड्रेस। अब यहाँ पे आपको वो एड्रेस डालना है जो या तो आपके passport में ऑलरेडी है। अगर आप आपने चूज़ किया है कि आप एड्रेस भी अपडेट करवाना चाहते हो तो यहाँ पे वो एड्रेस डालना है जो जिस एड्रेस पे आप चेंज करवाना चाहते हो। फॉर एग्जांपल मैंने जब हमने जब भरा था, अपनी वाइफ का भरा था, तो हमने वहाँ पे उस पर अपने पंजाब का एड्रेस डाल दिया था जिस पे उसका एड्रेस चेंज करवाना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, is your other address out of India. तो इस केस हमारे केस में आएगा येस, क्योंकि हम Canada से भर रहे हैं, तो यहाँ पे हमने चूज़ करना है येस। और उसके बाद आपको अपना Canada का एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। ये वाला एड्रेस अच्छे से देख के फिल करना क्योंकि जब भी आपका passport आएगा तो इस एड्रेस पे डिलीवर होगा। एड्रेस के बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे और उसके बाद आपको पूछेगा कि आपके passport पे जो एड्रेस है वो पुराने एड्रेस से सिमिलर है या नहीं है। तो इस केस में आपको चूज़ करना है ये green button, no change to address और हैव द एड्रेस प्रूफ. अगर आपके पास एड्रेस प्रूफ नहीं है, अगर आप एड्रेस चेंज करवा रहे हो, आपके नए नए एड्रेस का एड्रेस प्रूफ नहीं है, तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगी। हमारे पास था इसलिए हमने चूज़ करा था कि we have the address proof.
उसके बाद आपको डालनी है इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल, तो यहाँ पे आप उसका ही डालना कॉन्टैक्ट डिटेल जो कि Canada में प्रेजेंट है। और फिर आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे और उसके बाद आपको डालनी है अपने passport की डिटेल। तो सबसे पहले आपको डालना है अपने passport का नंबर, प्लेस ऑफ इशू, और उसके बाद आपको डालनी है डेट ऑफ इशू जो आपके ओरिजिनल passport पे है, और आपको डालनी है डेट ऑफ एक्सपायरी, और सबसे लास्ट में आपको डालना है फ़ाइल नंबर। तो ये जो फ़ाइल नंबर है आपको अपने passport के लास्ट पेज पे जहाँ पे आपकी एड्रेस डिटेल होती है उसमें सबसे नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा फ़ाइल नंबर। आपको सेम फ़ाइल नंबर वहाँ से देख के डालना है। और उसके बाद आपको चूज़ करना है कि आपके पास कभी डिप्लोमेट passport था या नहीं, हमारे केस में नो। और अगर आपने कभी passport अप्लाई किया था और आपको इशू हुआ था या नहीं तो उस केस में भी नो। उसके बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे। और उसके बाद आपसे कई सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपके ऊपर कभी कोई केस था कि नहीं, कभी कोई पुलिस कंप्लेंट आई थी कि नहीं, वगैरह वगैरह। हमारे ये सारे क्वेश्चन के आंसर नो थे, इसलिए हमने नो सेलेक्ट किए। और नो अगर आप, आप अपने अकॉर्डिंग आंसर सेलेक्ट कर लेना। और उसके बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे। और उसके बाद आपको आपके passport का प्रीव्यू दिखाएगा जिसमें आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ और आपका मदर फादर नेम, एड्रेस सब कुछ होगा। आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन वेरीफाई करनी है और उसके बाद आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे। और नेक्स्ट के बाद आपको क्लिक करना है ओके पे। और उसके बाद आपको आपके फॉर्म की पूरी समरी दिखाएगा जो जो आपने फिल किया है। आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन वेरीफाई करनी है और फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और वहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करना है और प्लेस पे अपनी प्लेस डालनी है। फॉर एग्जांपल हमारे केस में कैलगरी था। उसके बाद आपको क्लिक करना है सबमिट पे। इसके बाद आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी और आपको आपकी एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। आपको ये रेफरेंस नंबर नोट कर लेना है। अब आपको आपके एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेने के लिए होम पेज पे जाना है। वहाँ वहाँ पे आपको आपकी सबमिटेड एप्लीकेशन दिखेगी। आपको वहाँ पे एप्लीकेशन आपकी सिलेक्ट करनी है और फिर प्रिंट एप्लीकेशन का बटन आएगा, उस पर आपको क्लिक करके पीडीएफ फॉर्म पे भी आप सेव कर सकते हो और आप प्रिंट आउट भी ले सकते हो डायरेक्ट। प्रिंट करने के बाद आपको आपकी application form पे लगानी है अपनी फ़ोटो। ये बात का ध्यान रखना है कि ये यहाँ पे passport साइज़ की फ़ोटो नहीं लगेगी, यहाँ पे आपको टू बाई टू की फ़ोटो लगानी है। अब इसके बाद चेक कर लेते हैं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। तो सबसे पहला तो आपका ऑनलाइन फॉर्म है और उसके बाद आपका जो इंडिया वाला passport है वो है। नेक्स्ट है आपका proof of permanent address and status in Canada. तो इसमें आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस और पीआर कार्ड लेके जा सकते हो। नेक्स्ट है फ़ी एंड फोटोग्राफ। फ़ी आपको वहीं पे सबमिट करनी है, मैं आपको आगे बताता हूँ कि वो कैसे सबमिट करनी है। और अगर आपने अपने स्पाउस का नाम ऐड करवाया है तो उसके लिए आपको अपना मैरिज सर्टिफिकेट साथ में लेके जाना है। और अगर आपने एड्रेस चेंज करवाया है तो आपको अपना वैलिड एड्रेस प्रूफ जो कि आधार कार्ड है वो साथ में लेके जाना है।
हाँ जी, तो फॉर्म आपने भर लिया और जितने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपने एक कलेक्ट कर लिए। तो ये सब करने के बाद अब नेक्स्ट स्टेप आता है कि आपको लेनी पड़ेगी अपॉइंटमेंट। अब अपॉइंटमेंट लेने के लिए ये इनकी वेबसाइट पे भी अपॉइंटमेंट लेने का ऑप्शन है, वहाँ पे मत जाना क्योंकि वहाँ पे सारी की सारी अपॉइंटमेंट बुकड होती हैं।
मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना है। कोई अपॉइंटमेंट लेने जाने की जरूरत नहीं है, हम सीधा डायरेक्ट ही वहाँ चले गए थे और हमारा काम हो गया था। तो हमने किया क्या था, आप B L S office Canada, B L, B L S office अपने सिटी का सर्च कर लेना कहाँ पे है, ठीक है। मैं कैलगरी का यहाँ पे डाल दूंगा कि कैलगरी का एड्रेस कहाँ है, आपको वहाँ जाना है। तो प्रेफर करना कि आप सुबह सुबह चले जाओ। हम सुबह यहाँ से सात बजे निकल गए थे और साढ़े सात या पौने आठ बजे के करीब वहाँ चले गए थे। वहाँ पे लंबा लाइनअप था, ठीक है, लेकिन लाइनअप था कम से कम पंद्रह बीस लोगों का, लेकिन काम हमारा आधे घंटे में हो गया था, ठीक है। और बाद हमें वहाँ पे चक्कर भी काटने पड़े थे बाद दोबारा दो बार, क्योंकि एक तो हमने चाहिए थी फ़ोटो, फ़ोटो हम लेके थे जो इंडिया के passport साइज़ की है, वो वहाँ यहाँ नहीं चलती, तो यहाँ पे चलती है टू बाई टू की फ़ोटो। अगर आप, और हमारा लगा था दो फ़ोटो के लिए नौ डॉलर, दो फोटो के लिए नौ डॉलर, फिर से बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चार्जेस हैं, बट हमें ज़रूरत थी तो हमने लगवाए। मैं आपको पहले बता देता हूँ कि टू बाई टू की फ़ोटो लगती है, उस फॉर्म पे लिखा भी हुआ है, आप पहले ही किसी कहीं और से खिंचवा लेना, अपने साथ लेके जाना, ठीक है। और बाकी आपके सारे एड्रेस प्रूफ लेके जाना, जितने भी सारे हैं, ओरिजिनल भी ले जाना, और साथ में फोटो कॉपी तो आपको चाहिए चाहिए क्योंकि आपको वहाँ पे सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है जी। और दूसरा था, हमने पहले तत्काल के लिए भर दिया था, वो यहाँ पे एंटरटेन नहीं करती इस एप्लीकेशन को, इसलिए उन्होंने कहा कि नॉर्मल वाला फॉर्म भरो, तो हमने वहाँ बैठे बैठे ऑनलाइन फिर से नॉर्मल फॉर्म भरा और फिर दोबारा हम आ, उनको सबमिट करने गए। लेकिन काम सारा था दस मिनट का, लेकिन ये भागने इधर उधर करने में ही ज़्यादा टाइम लग गया, ठीक है। तो और उसके बाद जब हम ये इधर उधर भाग रहे थे तो सारा जो लोग पहले आए हुए थे, जो पंद्रह बीस लोग पहले आए हुए थे, उनका काम आधे पौने घंटे में हो गया था। और उसके बाद खाली हम ही बैठे थे नौ दस बजे के करीब वहाँ पे। और जब हम वहाँ पे गए, उन्होंने दस मिनट में हमारे डॉक्यूमेंट सबमिट किए, हमारी पेमेंट करवाई। अच्छा, एक और बात, कैश लेके जाना या फिर डेबिट कार्ड लेके जाना, इन दोनों के सिवा पेमेंट नहीं होती, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट नहीं होती है, तो या तो कैश या फिर डेबिट कार्ड। उसके बाद ये जो आपने एप्लीकेशन नंबर वहाँ पे सेव किया होगा, उसी एप्लीकेशन से आप ट्रैक कर सकते हो और आपका passport आ जाएगा चार से पाँच वीक में, ठीक है जी। I hope आप ये को ये इन्फो I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपके काम आई होगी। या फिर अगर आप किसी कोई और आपका फ्रेंड जो passport renew करवाना चाह रहा है, उनको नहीं पता कि कैसे करना है, तो ये वीडियो फॉलो करना। चैनल को कर देना शेयर, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड वीडियो को कर देना लाइक एंड शेयर। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।